स्वागत है आप सभी का हमारे इस YouTube channel में। मेरा नाम है नीतेंद्र तोमर, डायरेक्टर तोमर कंप्यूटर। आज के इस वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक देखिएगा। ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंफॉर्मेटिव होने वाली है। और हाँ, यदि आप हमारे इस YouTube channel में नए हैं तो नीचे दी गई सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके हमारे इस YouTube channel को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं।
60 days computer basic training certification course के अंतर्गत आज हमारी नेक्स्ट क्लास है। ये 60 डेज का जो Computer Basic Certification Course होता है वो इंडिया में एक जॉब निकली हुई है, GDS ग्रामीण डाक सेवक की जॉब। इसमें 60 डेज का Computer Basic का Certificate अनिवार्य है। वैकेंसी का Form भरते समय हमें अपलोड करना। इसके लिए हम अपने इस चैनल में लगातार वीडियोस अपलोड कर रहे हैं जिसमें कि हम 60 डेज तक Computer की बेसिक ट्रेनिंग देंगे। यदि आपको GDS का Form भरने के लिए इसका बेसिक Computer का Certificate चाहिए है तो इसकी कंप्लीट प्रोसीजर के अंतर्गत सबसे पहले आपको हमारा App Download करना होगा, जिसकी लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी हुई है। इस App का नाम है my computer course app. जैसे ही आप इस App को डाउनलोड करेंगे, अपने मोबाइल में इंस्टॉल करेंगे, उसके बाद आपको, आप इस थंबनेल को देख लीजिए, आपको App के स्टोर टैब में जाना है, इस कोर्स को ज्वाइन करना है। कोर्स को ज्वाइन करने के बाद App के चैट में ही आपको अपनी जानकारी हमको भेजना है, जैसे आपका नाम, father name, mother name, address, complete address, pin code, ये सारी जानकारी आप हमें भेजेंगे। हम आपको 60 डेज Computer Basic का Certificate की हार्ड कॉपी आपके घर में स्पीड पोस्ट कर देंगे। और उसके पहले जैसे ही आप इस कोर्स में अप्लाई करेंगे 24 आवर्स में आपको इसकी सॉफ्ट कॉपी ईमेल कर दी जाएगी। अब क्या हमारा ये Certificate केवल GDS जॉब के लिए वैलिड है और किस क्षेत्र के लिए वैलिड है, तो मैं बतला दूं, हमारा ये Certificate ऑल इंडिया वैलिड है। ऑल इंडिया किसी भी स्टेट में हमारा ये Certificate चलेगा। इसी प्रकार से हमारा ये Certificate केवल GDS जॉब के लिए नहीं, सभी सरकारी नौकरी में मान्य है। हमारी कंपनी जिसका नाम Prayagdas Tomar computer education private limited है, जो कि मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर से रजिस्टर्ड है, स्टार्टअप इंडिया में रजिस्टर्ड है, एमएसएमई में रजिस्टर्ड है, आईएसओ सर्टिफाइड है। हमारे Certificate सभी गवर्नमेंट और प्राइवेट जॉब में मान्य हैं। तो यदि आपको हमारे इंस्टीट्यूट से, हमारे, ए, सेंटर से आपको Certificate चाहिए है, आप कोर्स करना चाहते हैं, तो सबसे पहले वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइए और App Download कीजिए जिसका नाम है my computer course app, और जल्दी से कोर्स को ज्वाइन कीजिए और अपना Certificate घर मंगवाइए और फटाफट जॉब के लिए अप्लाई कीजिए। आज हम क्लास में समझेंगे अपनी जो नेक्स्ट हमारा सेशन स्टार्ट होने वाला है, इसके अंतर्गत आज हम अभी के बाद आज हम आगे बढ़ेंगे और ऐसे करते हुए हम आगे चलते जाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास।
तो आज हम पावर पॉइंट में जो नेक्स्ट टैब दिया गया है इंसर्ट टैब, उसके बारे में समझेंगे कि इसमें जो क्या-क्या ग्रुप दिए गए हैं और ऑप्शंस क्या हैं उनके बारे में आज सीखेंगे। तो यहाँ पे देखिए ग्रुप के नाम बता देता हूँ। जो पहला ग्रुप दिया गया है स्लाइड ग्रुप, सेकंड दिया गया है टेबल्स ग्रुप, थर्ड दिया गया है इमेज ग्रुप, फोर्थ दिया गया है इल्यूस्ट्रेशन ग्रुप, फिर फिफ्थ दिया गया है एडिन्स ग्रुप, फिर फिर सिक्स्थ दिया गया है लिंक्स, फिर सेवेंथ कमेंट्स, एट्थ टैक्स और नाइन्थ सिंबल और टेंथ दिया गया है मीडिया। इन ग्रुप में जो दिए गए ऑप्शन हैं उनके बारे में समझेंगे। तो सबसे पहला जो ग्रुप दिया गया है वहाँ पे दिया गया है स्लाइड। तो यहाँ पे मैंने होम टैब पे जो न्यू स्लाइड है यहाँ पे देखिए, यहाँ पे इंसर्ट करना बताया था। तो आप पहली वाली वीडियो में देख सकते हैं कि आपको किस तरह से न्यू स्लाइड यहाँ पे जो स्लाइड ग्रुप दिया गया है इसको कैसे इंसर्ट करना है। तो आशा करता हूँ आप होम टैब में जाकर होम टैब की जो मैंने वीडियो डाली है वहाँ पर आप देख सकते हैं। फिर यहाँ पे जो टेबल है सेकंड जो ग्रुप दिया गया है उसको मैं समझाता हूँ कि इंसर्ट कैसे करना है। तो देखिए यहाँ पर सिलेक्ट करना रहता है आपको कितनी रो चाहिए है, जैसे टेबल इंसर्ट करना है आपको तो मैंने यहाँ पे ब्लैंक स्लाइड लेकर यहाँ पर टेबल सिलेक्ट करते हैं। जैसे कितनी कॉलम चाहिए तो यहाँ पे कॉलम की संख्या बताएगा फर्स्ट पे छः कॉलम और एक रो है। तो आपको जिस हिसाब से इंसर्ट करना है तो उस हिसाब से इंसर्ट कर सकते हैं आप। जैसे चार चार रो मतलब चार कॉलम और दो दो रो की ये बन रही है टेबल, तो इस तरह से आप इंसर्ट कर सकते हैं। ये देखिए इस तरह से इंसर्ट हो जाएगी। इस तरह से इंसर्ट होने के बाद आपको इंसर्ट करना है। फिर यहाँ पर आप उसकी स्टाइल को भी चेंज कर सकती हैं। ये देखिए यहाँ पर बहुत सारी स्टाइल दी गई हैं। ये इस तरह से ब्लैक में करना है ब्लैक में कर दीजिए इस तरह से। इसके बारे में लिख सकते हैं यहाँ पर। यहाँ पर अगर जो हेडर रो है उसको हाइड करना है तो हाइड भी कर सकते हैं यहाँ पर। ये देखिए हाइड हो गई है यहाँ पर, इसको जो ब्लैक कलर का है वो हाइड हो गया है। यहाँ पर इस तरह से दिखाई देंगी। यहाँ पर कॉलम को फर्स्ट कॉलम ये इस तरह से शो और हाइड करने का दिया रहता है, तो इस तरह से हाइड और शो कर सकते हैं यहाँ पर। यहाँ पर इसकी जो शेडिंग है, इसके जो पर सेल है, अगर आपको उस पर भी कलर देना है जैसे, तो यहाँ पे सेटिंग्स में जा कर के यहाँ पे कलर दे सकते हैं। ये देखिए एक सेल में अलग सा कलर आ गया है, इसी तरह से दूसरे सेल में भी आप कलर दे सकते हैं यहाँ पर, ये इस तरह से। और यहाँ पे अगर बॉर्डर भी देना है तो ऑल बॉर्डर भी कर सकते हैं। ये देखिए सभी पे बॉर्डर अप्लाई हो गया है, ये इस तरह से फैला सकते हैं। और इसी तरह से इफेक्ट भी देना है तो इफेक्ट भी दे सकते हैं। ये देखिए इस तरह से, ये इस तरह से आपको जो भी अच्छा लगे उस तरह से इफेक्ट भी दे सकते हैं यहाँ पर। यहाँ पर क्योंकि स्टाइल भी दिया गया है, अगर आपको यहाँ पे कोई टेक्स्ट टाइप करना है तो आप बार आर्ट जो दिया गया है यहाँ पर क्योंकि स्टाइल, उसके द्वारा भी आप इसका यूज़ कर सकते हैं या नॉर्मली यहाँ पर क्लिक करके टाइप कर सकते हैं। ये देखिए इस तरह से।
और यहाँ पे जो टेक्स्ट टाइप करेंगे तो उसका कलर भी चेंज कर सकते हैं यहाँ पर। ये देखिए, यहाँ पर ये ऑप्शन मैंने होम टैब में बता चुके हैं मैंने। इसी तरह से यहाँ पर भी ये देखिए, इसकी जो बैकग्राउंड की जो थीम है, जो आउटलाइन है उसका कलर भी दे सकते हैं यहाँ पर। यहाँ पर ये टेक्स्ट की जो इफेक्ट है उसको भी दे सकते हैं। शैडो रखना है या आपको रिफ्लेक्शन दिखाना है या ग्लो करना है, इस तरह से आप रख सकते हैं। यहाँ पर आपको थिकनेस, जो उसकी जो मोटाई है, जो आउटलाइन है, उसकी जो बॉर्डर है उसको किस तरह से रखना है, लाइनिंग में रखना है या डॉटेड में रखना है, इस तरह से आप यहाँ पे सिलेक्ट कर लीजिए। उसका कलर यहाँ पे सिलेक्ट कर लीजिए। अगर आपको खुद से ड्रॉ करनी है तो यहाँ से ड्रॉ भी कर सकते हैं आप, ये देखिए इस तरह से। और यहाँ पे अगर आपको इरेज करना है तो इरेजर के द्वारा भी इरेज कर सकती है। ये देखिए, ये इरेज हो गया इस तरह से। इरेज करना है, लाइन को इरेज करना है या टेबल को ही इरेज करना है तो टेबल को सिलेक्ट कर लीजिए ये, और इरेजर पे जा कर के ये, ये देखिए, ये इस तरह से इरेज कर सकते हैं आप। आपको जो ठीक लगे उस तरह से आप उपयोग कर सकते हैं। फिर यहाँ पर मैं अब नेक्स्ट जो ऑप्शन दिया गया है वो बताता हूँ। इसको मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ, इसको हटा देता हूँ, इन सबको सेलेक्ट करके और डिलीट कर देता हूँ। अब मैं जो नेक्स्ट ऑप्शन दिया गया है इमेज ग्रुप दो जो दिया गया है उसमें जो फर्स्ट ऑप्शन है पिक्चर का। जैसे आपको यहाँ पर कोई पिक्चर इंसर्ट करनी है तो आप इस ऑप्शन का यूज़ कर सकते हैं। इस पर क्लिक करेंगे, फिर दिस डिवाइस में जाएंगे। अगर आपके पास इसी लैपटॉप पे ही या कंप्यूटर पे आप जो यूज़ कर रहे हैं उस पर ही आपके पास है फ़ोटो या इंसर्ट करनी है तो आप यहाँ से इंसर्ट कर सकते हैं, या आपके पास नेट कनेक्शन हो तो ऑनलाइन ही पिक्चर को डाउनलोड करके यहाँ पर इंसर्ट कर सकते हैं। जैसे हमारे पास लैपटॉप पे ही है तो यहाँ पर मैं जाता हूँ, यहाँ पर देखिए इस तरह से मेरे पास कुछ फ़ोटोज़ रखी हैं, तो इसको मैं इंसर्ट करना चाहता हूँ, सिलेक्ट कीजिए और इंसर्ट पर क्लिक कर दीजिए। तो ये देखिए इस तरह से इंसर्ट हो गई है। फिर इसका भी एक फॉर्मेट टैब खुल जाता है, जैसे अगर आपको बैकग्राउंड रिमूव करना है तो बैकग्राउंड रिमूव कर सकते हैं। इसकी जो करेक्शन है, आपको किस तरह से इसके जो कलर्ड है, जो ब्राइटनेस है, उस तरह से कंट्रास्ट किस तरह से सेट करना है तो यहाँ से भी सेट कर सकते हैं। ये देखिए इस तरह से, ये इस तरह से दिखाई देगा। आपको कलर करना है, किस तरह का कलर रखना है, इस तरह से यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं आप। यहाँ पर इसका जो इफेक्ट है वह किस तरह से रखना है, ये देखिए ब्लैक एंड वाइट पे, या इसका इफेक्ट इस तरह से रखना है, या इस तरह से पेंटिंग के तौर पर रखना है, इस तरह से भी आप यूज़ कर सकते हैं। फिर यहाँ पे चेंज पिक्चर, आपको अगर दूसरी पिक्चर इंसर्ट करनी है तो दूसरी पिक्चर भी इंसर्ट कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए ऑनलाइन सोर्स भी दिया गया है, अगर आपके फाइल में ही है तो यहाँ पे सिलेक्ट कीजिए, यहाँ पे जो पिक्चर लगती है उसको सिलेक्ट कीजिए और इंसर्ट कर दीजिए। तो देखिए उसकी जगह कोई और दूसरी पिक्चर आ गई है इस तरह से। अगर रीसेट कर देंगे तो पिक्चर रीसेट हो जाएगा। यहाँ पे हमने कुछ फॉर्मेटिंग की नहीं है बाकी, तो अगर यहाँ पे जैसे कुछ फॉर्मेटिंग करते हैं ये देखिए इस पे जो कलर्ड कर दिया। अब जैसे यहाँ पे रीसेट पर क्लिक कर देंगे तो ये जैसे नॉर्मल था डिफ़ॉल्ट में हमने एक पिक्चर इंसर्ट की थी उस तरह से हो जाएगा। यहाँ पे उसकी स्टाइल दी गई, आपको किस तरह के स्टाइल पे रखना है, ये देखिए इस तरह से, इस तरह से आपको आप जो स्टाइल लगे उस तरह से रख दीजिए। फिर यहाँ पर उसकी बॉर्डर देनी है तो बॉर्डर का कलर भी दे सकते हैं। यहाँ पर उसकी जो थिकनेस है, आई ड्रॉप है, इस तरह से आप इनका यूज़ कर सकते हैं। अगर डॉटेड लाइन में देना है तो इस तरह से इनका यूज़ कर लीजिए। फिर इफेक्ट देना है पिक्चर पे, प्रीसेट करना है, ये देखिए इस तरह से। शैडो देना है, शैडो भी दे सकते हैं बैकग्राउंड में, जैसे पिक्चर आप इंसर्ट करते हैं तो ये इस तरह से, ये देखिए। और उसी तरह से यहाँ पर इसके लेआउट भी दिए गए हैं कि आपको किस फॉर्मेट में रखना है। जैसे स्मार्ट आर्ट यूज़ करेंगे अभी तो उस पर भी उसी तरह से यहाँ पे किस चीज़ में रखना है तो इस तरह से रख सकते हैं। और उसके बारे में यहाँ पर टेक्स्ट भी टाइप कर सकते हैं, जैसे पिक्चर इस तरह से आप लिख सकते हैं और इस तरह से फ़ोटो लगा सकते हैं, ये इस तरह से। फिर यहाँ पर इसको मैं फॉर्मेट में जाता हूँ और यहाँ पे कर देता हूँ रीसेट। इसको मैं डिलीट कर देता हूँ, फिर से एक पिक्चर इंसर्ट कर लेता हूँ। ये देखिए, तो वहाँ पे वो उस पर अप्लाई हो गया था, लेआउट अप्लाई हो गया था, इसीलिए वो चेंजेस नहीं हो रहा था। फिर यहाँ पे ऑल टेक्स्ट, अगर इसके बारे में कुछ डिस्क्रिप्शन लिखना है, जैसे फ़ोटो दी गई है तो उसके बारे में यहाँ से डिस्क्रिप्शन लिख सकते हैं, ये इस तरह से। सेक्शन पेन ऑन करके, जैसे अगर आपके पास ज़्यादा बहुत सारी फ़ोटो हैं, जैसे बहुत सारी फ़ोटो इंसर्ट हो गई हैं और आप सिलेक्ट नहीं कर पा रहे हैं बाकी फ़ोटो को, तो यहाँ पे सिलेक्शन पेन के द्वारा भी आप सिलेक्ट कर सकते हैं। अगर आपको पिक्चर हाइड करनी है तो यहाँ पे आई बटन पर ये इस पर क्लिक कर दीजिए तो हाइड और शो होने लगेंगे। इस तरह से आप यूज़ कर सकते हैं। और अब हम इसके बाद जो नेक्स्ट ऑप्शन दिया गया है स्क्रीनशॉट, इसको देखते हैं। इसको मैं डिलीट कर देता हूँ और अब देखते हैं ये वाला स्क्रीनशॉट। स्क्रीनशॉट का यूज़ जैसे आपको बैकग्राउंड में, जैसे हमें ये जो बैकग्राउंड में इतना दिया है विंडो का, इतनी जो क्लिप है आपको इंसर्ट करनी है उस पावर पॉइंट के स्लाइड में, तो आप कैसे करेंगे, इस स्क्रीनशॉट पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे स्क्रीन क्लिपिंग का है तो इस पर क्लिक करेंगे। आप यहाँ पे देखिए प्लस का निशान आ रहा है, तो इसको जितना भाग आपको क्लिप करना है तो उतना भाग सेलेक्ट कर लीजिए। ये देखिए मुझे सिर्फ इतना भाग चाहिए विंडो का, और इसको क्लिक करके माउस से लेफ्ट की को दबाए रखिए और उसके बाद सेलेक्ट करने के बाद छोड़ दीजिए। तो ये देखिए यहाँ पर इस तरह से स्क्रीनशॉट आ जाएगा।
ये इस तरह से, और आप इसका यूज़ भी कर सकते हैं। इस तरह से आप इंसर्ट कर सकते हैं। फिर इसी तरह से इसको मैं डिलीट कर देता हूँ। ये अब जैसे फ़ोटो एल्बम, अब इसका क्या यूज़ है, जैसे आपको फ़ोटोज़ दी गई हैं, आपके पास फ़ोटोज़ है और उसकी एक एल्बम बनानी है स्लाइड में प्रेजेंटेशन के तौर पर, तो आप यहाँ से फ़ोटो को सिलेक्ट कर लीजिए। आप डायलॉग बॉक्स में जाइए, इस तरह से एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा फ़ोटो एल्बम का। यहाँ पे आपको फाइल या डिस्क में जाना है, ये आपको जो जो फ़ोटो दी गई हैं उसको सिलेक्ट कर लीजिए इस तरह से कंट्रोल दबा करके कीबोर्ड से, और उसके बाद इंसर्ट पर क्लिक कर दीजिए। और यहाँ पर देखिए यहाँ पर सेलेक्टेड हो गई हैं, यहाँ पर जाने के बाद क्रिएट पर क्लिक कर दीजिए। तो ये देखिए कि न्यू विंडो खुल गई है और वहाँ पर ये देखिए इस तरह से सिलेक्टेड हो गए। यहाँ पे उसका नाम आ जाएगा जिसके नाम से ये ओपन है, और यहाँ पे देखिए ये फ़ोटो इस तरह से इंसर्ट हो गई है प्रेजेंटेशन के तौर पर स्लाइड में। इस तरह से आप इंसर्ट कर सकते हैं। मैं ये सेकंड प्रेजेंटेशन ओपन हो जाती है, यहाँ पर फर्स्ट में चला जाता हूँ, ये देखिए इस तरह से। अब हम जो नेक्स्ट ग्रुप दिया गया है इलस्ट्रेशन, इस ग्रुप को देखते हैं। इसमें जो फर्स्ट ऑप्शन दिया गया शेप्स का, शेप्स का के बारे में भी मैंने होम टैब में बताया था। ये देखिए ड्राइंग ग्रुप के अंतर्गत यहाँ पर जो शेप इंसर्ट करना चाहें आप इंसर्ट कर सकते हैं। तो आप होम टैब की वीडियो को अवश्य देखिए, तो आपको ये जो यहाँ पे ऑप्शन दिया गया है शेप ऑप्शन, इसके बारे में आप समझ जाएंगे। और इसके बाद जो नेक्स्ट ऑप्शन दिया गया है आइकॉन्स का, तो आइकॉन्स ये एक न्यू फीचर जुड़ा है इस पर। जैसे आ, ये भी एक ब्राउज़र की तरह काम करता है, आपके पास इंटरनेट कनेक्शन होना चाहिए। जैसे इस पर क्लिक करता हूँ मैं, ये देखिए एक विंडो खुल रही है, तो यहाँ पे ऑफलाइन बता रहा है क्योंकि आप मेरे पास अभी इंटरनेट कनेक्ट नहीं है। आप जैसे ही कनेक्ट करते हैं तो यहाँ पे एक ब्राउज़र की तरह है, जैसे आप ब्राउज़र क्रोम ब्राउज़र यूज़ करते हैं तो उस तरह से यहाँ पे विंडो ओपन हो जाएगी। आपको जो सर्च करना है, सर्च करके आपको जो इंसर्ट करना है तो उसको सिलेक्ट करके यहाँ पे इंसर्ट कर सकते हैं आप इस ब्राउज़र के द्वारा। तो यहाँ पे इसका यूज ये है। फिर यहाँ पे थ्री डी मॉडल दिया गया है आपके डिवाइस में या आपके पास स्टॉक में ही आपके डिवाइस में अगर थ्री डी मॉडल पड़ा होगा, जैसे क्लिप आपके पास होगी या पिक्चर होगा, तो आप यहाँ पे इंसर्ट कर सकते हैं इस तरह से। यहाँ पे अगर डिवाइस में है तो यहाँ पे एक डायलॉग बॉक्स ओपन होगा, उस थ्री डी मॉडल को सिलेक्ट कर लीजिए और यहाँ पर इंसर्ट कर दीजिए तो इंसर्ट हो जाएगी। यहाँ पे वैसे तो मेरे पास है नहीं तो इसलिए मैं इंसर्ट नहीं कर पा रहा हूँ। अब देखते हैं नेक्स्ट ऑप्शन स्मार्ट आर्ट का। तो स्मार्ट आर्ट पर क्लिक करते हैं तो देखिए आपके सामने इस तरह से एक विंडो दिखाई देगी, डायलॉग बॉक्स दिखाई देगा। आपको किस प्रकार का स्मार्ट आर्ट चाहिए, जैसे लिस्ट का भी दिया है यहाँ पर, देखिए लिस्ट के द्वारा भी आप समझाना चाहें, कुछ बताना चाहें तो स्मार्ट आर्ट का यूज़ कर सकते हैं। जैसे टाइप्स बताते हैं ना ज़्यादातर, तो टाइप्स बताने के लिए आप इनका यूज़ कर सकते हैं स्मार्ट आर्ट का। जिसमें ये सर्कल वाला देख लेता हूँ, ये देखिए इस तरह से सेलेक्ट करना है और जो आपको स्मार्ट आर्ट सही लगे और उसके बाद यहाँ पर ओके पर क्लिक कर दीजिए। तो ये देखिए इस तरह से इंसर्ट हो जाएगा। इसका भी एक डिज़ाइन टैब और फॉर्मेट टैब खुल जाता है, तो उनके बारे में देख लेते हैं। जैसे इसके बारे में कुछ डाटा यहाँ पे लिखना है तो जैसे मैं नंबरिंग डाल देता हूँ एग्जाम्पल के तौर पर, ये और इस तरह से और इस तरह से और ये देखिए इस तरह से नॉर्मली आपको समझाने के लिए मैंने नंबरिंग डाल दी है। इसको सेलेक्ट करेंगे, आपको अगर ऐड एक शेप जैसे ये गोलाकार दिया गया है, इसको अगर एक शेप इंसर्ट करना है तो यहाँ पे ऐड कर दीजिए, ये देखिए उसको सेलेक्ट कर दीजिए, ये ऐड हो जाएगा इस तरह से। इसको डिलीट करना है तो डिलीट भी कर सकते हैं, यहाँ पर इस पे जाएंगे, यहाँ पर ऑप्शन डिलीट ऑप्शन दिखाई नहीं दे रहा है तो ये आप कीबोर्ड से डिलीट की दबा दीजिए तो ये सिलेक्ट करके आप हटा सकते हैं इसको। यहाँ पे बुलेट लगानी है तो बुलेट भी ऐड कर सकते हैं आप। टेक्स्ट पेन, टेक्स्ट पेन भी दिखाई देगा। तो यहाँ पे देखिए मैंने जो जो टेक्स्ट अप्लाई की थी, जैसे एक लिखा था, दो लिखा था, तीन लिखा था, चार लिखा था, पाँच लिखा था, तो यहाँ पे देखिए टेक्स्ट पेन भी यहाँ पे दिखाई दे रहा है इस तरह से। फिर यहाँ पे इसकी जो मूव करना है आपको, अगर मूव करना है तो मूव कर सकते हैं। ये देखिए स्विच हो जाएगा, ये देखिए इस तरह से switch, move up move down, इसका यूज़ करके आप स्विच कर सकते हैं अपने टेक्स्ट को, आप जो भी टाइप करेंगे। यहाँ पे इसका फॉर्मेट भी अगर चेंज करना चाहें तो ये देखिए इस तरह से आप चेंज कर सकते हैं, ये ये इस तरह से आप चेंज कर सकते हैं। लेआउट आपको अगर कलर देना है तो कलर भी दे सकते हैं। ये देखिए बैकग्राउंड में देखिए, ये देखिए इस तरह से कलर देना है। आप अगर आपको स्टाइल ही चेंज करनी है, जैसे मैं कर देता हूँ ये इस तरह से या इस तरह से, तो ये देखिए स्टाइल भी चेंज कर सकते हैं यहाँ पे। और रीसेट ग्राफिक्स कर देंगे तो ये रीसेट हो जाएगा, जैसे डिफ़ॉल्ट में आपने सेलेक्ट किया था तो इस तरह से रीसेट हो जाएगा। कन्वर्ट करना है तो कन्वर्ट टेक्स्ट में भी कर सकते हैं, शेप में भी, तो ये कन्वर्ट हो जाएगा। इस तरह से आप इनका यूज कर लीजिए और इंसर्ट कर सकते हैं। इसको मैं सेलेक्ट करता हूँ और डिलीट कर देता हूँ। अब हम जो नेक्स्ट ऑप्शन दिया गया है यहाँ पर चार्ट, चार्ट जैसे आपको किसी के बारे में डिटेल्स लेकर आपको चार्ट के द्वारा प्रेजेंटेशन तैयार करना है, चार्ट बताना है, तो आप चार्ट ग्रुप में जाकर के यहाँ पे जिस प्रकार का चार्ट यूज़ करना चाहते हैं, जैसे लाइन चार्ट दिया है, कॉलम चार्ट दिया है, दिया गया है, पाई चार्ट दिया गया है। जैसे मैं पाई चार्ट के बारे में बता देता हूँ, सेलेक्ट करेंगे ये और उसके बाद ओके कर देंगे। यहाँ पे थोड़ा सा लोड लेगा, ये देखिए इस तरह से ये इंसर्ट हो गया है यहाँ पर ये। और यहाँ पे एक जो ये जैसे इंसर्ट होता है चार्ट, जैसे ये यहाँ पे पाई चार्ट इंसर्ट हुआ है, तो यहाँ पर देखिए ये एक्सेल की एक सीट खुल जाती है। तो यहाँ पे इसको डेटा तैयार करने के लिए जिस हिसाब से ये डेटा यहाँ पर इसका जो दिख रहा है, यहाँ पर ये चार्ट दिख रहा है देखिए, तो यहाँ पे उसके हिसाब से ये डाटा भरा हुआ है। जैसे हम यहाँ पे चेंजेस करते हैं, यहाँ पर कर देते हैं, यहाँ पर ट्वेल्व कर देते हैं, और देखिए यहाँ पे चेंजेस हो गया है, यहाँ पर ज़्यादा है तो इसको मैं कम कर देता हूँ, जैसे कर देता हूँ फाइव कर देता हूँ, यहाँ पर कर देता हूँ सिक्स कर देता हूँ और यहाँ पर सेवन कर देता हूँ और उसके बाद यहाँ पर कर देता हूँ एट। इस तरह से आप सेट कर सकते हैं अपने हिसाब से जो चार्ट इंसर्ट करना चाहते हैं आप। ये मैं एग्जांपल के तौर पर पाई चार्ट के बारे में बता दिया है, इस तरह से आप चार्ट को इंसर्ट कर सकते हैं। इसका भी ये फॉर्मेट डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाता है तो यहाँ से आप फॉर्मेट कर सकते हैं। ये देखिए इस तरह से ये फॉर्मेट टैब मैंने आगे भी बता चुका है, तो आप होम टैब में जाकर उसके बारे में देख सकते हैं। फिर यहाँ पे नेक्स्ट आता है, नेक्स्ट ग्रुप आता है गेट एड इंस का और माय एड इंस का। तो यहाँ पे जैसे आपको कोई सॉफ्टवेयर यहाँ पे ऐड करना है, जैसे आप यूज़ करते रहते हैं, ज़्यादातर हमें ऐड करना रहता है, तो बाकी ये नेट कनेक्ट होने पर ये ब्राउज़र की तरह ही होता है, आपको ऑफिस ये इस तरह से डायलॉग बॉक्स ओपन होता है। बाकी यहाँ पे नेट कनेक्ट नहीं है तो यहाँ पे कुछ शो नहीं हो रहा है, नहीं तो यहाँ पे कुछ सॉफ्टवेयर जैसे आप प्ले स्टोर ओपन करते हैं तो वहाँ पे बहुत सारे ऐप दिखाई देते हैं, उसी तरह से यहाँ पे एड इन का ऑप्शन आता है। ये भी एक स्टोर की तरह है पावर पॉइंट में। तो यहाँ पे आप जो भी एप्लीकेशन ऐड करना चाहते हैं यहाँ से इंटरनेट कनेक्ट करके ऐड कर सकते हैं, और जो भी आप कनेक्ट करते हैं मतलब ऐड करते हैं तो यहाँ पे वो है जो एप्लीकेशन यहाँ पर शो होने लगता है, तो आप उसके द्वारा भी यहाँ पे मैनेज कर सकते हैं और शो ऑल पर क्लिक कर देंगे तो जितने भी आपने यूज़ किया है, ऐड किया है एप्लीकेशन, तो यहाँ पे शो होने लगा। अब जो नेक्स्ट ग्रुप दिया गया है लिंक्स, इसका यूज़ क्या होता है वह देखते हैं। जैसे यहाँ पर मैंने ब्लैंक स्लाइड ले ली है, अब हम यहाँ पर कुछ शेप इंसर्ट कर देते हैं। जैसे मैं यहाँ पर कर देता हूँ ये रेक्टेंगल इंसर्ट कर दिया है, इसके बाद एंटर करता हूँ तो एक नेक्स्ट स्लाइड और एक और स्लाइड ले लेता हूँ, ये इस तरह से। यहाँ पर भी कुछ इंसर्ट कर देता हूँ, यहाँ पर भी है, इंसर्ट में जाएंगे और जा कर के ये देखिए ट्रायंगल और इसी तरह से कुछ इस तरह से इंसर्ट कर दीजिए। अब जो नेक्स्ट ऑप्शन दिया गया है क्या कि जूम का, जैसे समरी जूम करना रहता है, जैसे स्लाइड शो करते हैं और हमें एक जो एक साथ जी जितने स्लाइड दिए हैं उनको एक स्लाइड में दिखलाना है, और जब हम स्लाइड शो करें तो उस पर क्लिक करके जूम कर सकते हैं। तो उसका यूज़ करने के लिए हम समरी जूम को सिलेक्ट करेंगे। यहाँ पर बोल रहा है कि आप किन किन को समरी जूम पे सिलेक्ट करना चाहते हो उनको सिलेक्ट कर लीजिए। ये देखिए सिलेक्ट कर लिया मैंने तीनों को, तीनों को दिखलाना है तो यहाँ पे ओके कर देंगे तो एक नई स्लाइड जुड़ जाए जुड़ जाएगी। ये देखिए ये समरी जूम के हिसाब से। अब यहाँ पे हम स्लाइड शो करते हैं तो कीबोर्ड से आप F5 दबाइए तो ये देखिए F5 slide show open हो गई है। जैसे ये देखिए किसी ये जो स्लाइड है, स्लाइड यहाँ पे दिखाई दे रही है, तो एक स्लाइड में ही तीनों स्लाइड दिख रही हैं। तो जैसे एक पर क्लिक करेंगे, जैसे फर्स्ट वाले पर क्लिक करते हैं तो ये देखिए जूम करके दिखाई दे रहा है। इसके बाहर क्लिक कर देंगे, फिर से क्लिक कर देंगे इसी पे तो बैक चला जाएगा। अब नेक्स्ट जैसे ये ट्रायंगल पर क्लिक करते हैं तो ये देखिए ये जूम करके दिखाई दे रहा है। फिर इसी तरह से क्लिक कर देंगे, इसी तरह से सभी में इस ये हो गया समरी जूम। इसको एस्केप कर देंगे तो ये बाहर आ जाएंगे हम। अब देखते हैं सेक्शन जूम। सेक्शन जूम और स्लाइड जूम एक ही होता है। जैसे ये सेक्शन में बट चुका है यहाँ पर, तो यहाँ पर देखिए मैं एक न्यू स्लाइड ले लेता हूँ यहाँ पर। तो यहाँ पर हम ये देखिए सेक्शन जूम करना चाहते हैं, तो आप जो जो स्लाइड सेलेक्ट करते हैं उसको सिलेक्ट कर लीजिए। ये देखिए तीन स्लाइड हैं और ओके कर दीजिए। ये अब बैकग्राउंड में क्लिक करके इसको मैं हटा देता हूँ थोड़ा सा, और ये इस तरह से, और ये यहाँ पे जाते हैं करंट स्लाइड, और यहाँ पे देखिए ये ये भी समरी जूम की ही तरह ही होता है। बस इस पे क्या होता है कि सिलेक्ट होने के बाद ये आप एक ही स्लाइड में अपने हिसाब से सिलेक्ट कर सकते हैं स्लाइड को। वहाँ पे अपन को सिलेक्ट करना पड़ता है तो एक साथ अपने हिसाब से एडजस्ट नहीं कर पाते, मगर यहाँ पे हम एडजस्ट कर सकते हैं किस साइड में दिखाना है। तो इस तरह से ये देखिए है और ये कट हो गया। इस तरह से आप जूम करके देख सकते हैं। इसी तरह से यहाँ पर दिया गया स्लाइड जूम, तो स्लाइड जूम भी इसी की तरह होता है। यहाँ पर सेलेक्ट कर लीजिए किसी भी को, यहाँ पे जैसे जिस स्लाइड पे दिखाना है तो इस तरह से इंसर्ट हो जाएगा। अब यहाँ पे ये करते हैं, एक मिनट इसके ऐप करता हूँ और यहाँ पे स्लाइड शो पे जाता हूँ और करंट स्लाइड, एक मिनट इसको सिलेक्ट करके करंट स्लाइड, ये देखिए यहाँ पर भी वही, ये भी सेक्शन जूम की तरह ही होता है। जैसे क्लिक करेंगे तो ये देखिए ये स्लाइड सेलेक्ट हो रही है। ये देखिए नेक्स्ट स्लाइड में जो स्लाइड रहती है उस स्लाइड पे पहुंचा देता है। जैसे यहाँ पर जो स्लाइड थी, हमने ये वाली स्लाइड सेलेक्ट की थी सेकंड नंबर की, तो स्लाइड को यहाँ पर इंसर्ट कर दिया है छोटे रूप में। और यहाँ पर जैसे स्लाइड शो करेंगे तो क्लिक करेंगे और जैसे ही क्लिक करेंगे तो ये देखिए उस स्लाइड को जूम करके दिखाएगा। ये बैक कर देंगे तो ये ऊपर का दिखाएगा, फिर साइड कर देंगे तो ये इस तरह से, ये इस तरह से, ये इस तरह से ये सेक्शन स्लाइड और समरी जूम इस तरह से आप यूज़ कर सकते हैं। अब हम इसको मैं कट कर देता हूँ सभी को, ऑल सेलेक्ट और डिलीट कर देता हूँ। ये डिलीट कर दिया मैंने। फिर से एक ब्लैंक स्लाइड ले लेता हूँ मैं यहाँ पर, नेक्स्ट जो समझना समझना। अब यहाँ पे लिंक्स के द्वारा जैसे हमें किसी नेक्स्ट स्लाइड पे जाना है या किसी और एप्लीकेशन को ओपन करना है तो हम यहाँ पर इंसर्ट में जा करके ये लिंक्स का ओपन यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे जैसे मैं बता देता हूँ, यहाँ पर कोई टेक्स्ट ले लेते हैं, जैसे ये टेक्स्ट ले लिया है। अब यहाँ पर कुछ टाइप करते हैं, ये इसको सेलेक्ट करके यहाँ पे कुछ टाइप कर देते हैं, जैसे क्लिक here here to go. इस तरह से ये बना दिया मैंने। अब इस पर लिंक लगा देते हैं, जैसे इस पर क्लिक करेंगे और लिंक में जाएंगे, इसको मैं पहले सेलेक्ट कर लेता हूँ ये, और लिंक में जाएंगे। यहाँ पे आपको जैसे किसी दूसरे इस हाइपर लिंक के द्वारा यहाँ पर लिंक सेट करना है तो यहाँ पर जा कर के आप जो डॉक्यूमेंट सेलेक्ट करना चाहते हैं, जैसे मैं यहाँ पे डाउनलोड्स में जाता हूँ और यहाँ पे कोई इमेज सेलेक्ट कर लेता हूँ, यहाँ से कोई सा भी जैसे नेचर, नेचर पिक्चर ही, और इसको ओपन कर लेता हूँ। अब जैसे ही यहाँ पे देखिए ये लिंक लग गई है, जैसे ही आप कीबोर्ड से कंट्रोल की दबाएंगे, ये देखिए, और इस तरह से ये लिंक जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो थोड़ा सा लोड लेगा और ये देखिए आपको वो जो आपने वो लगाया था, लिंक लगाई थी, तो आपको नेक्स्ट में पहुंचा देगा। ये देखिए ये पिक्चर की जो हमने लिंक लगाई थी, तो इस तरह से आप पिक्चर पे पहुंच सकते हैं। ये मैंने दो तीन बार क्लिक कर दिया था तो बार बार इंसर्ट हो रहा है, इसको मैं कट कर देता हूँ। ये देखिए जैसे इस पर सिंगल क्लिक करेंगे, कीबोर्ड से कंट्रोल दबाएंगे और क्लिक कर देंगे, तो ये देखिए आप उस पिक्चर के पास पहुंच जाएंगे जो यहाँ पे आपने लिंक में सेट किया था। जैसे ये यहाँ पे मैंने पिक्चर का इमेज सेट किया था, तो इस तरह से ये लिंक काम करता है। आप कुछ भी यहाँ पे लिंक के तौर पर कुछ भी दे सकते हैं, जैसे आपको इमेज देना है, कोई एप्लीकेशन देना है, तो इस तरह से आप सेट कर सकते हैं। अब यहाँ पे एक्शन का यूज़ करता हूँ। एक्शन का क्या यूज़ है, इस पर जाते हैं ऑल सेलेक्ट और डिलीट। यहाँ पे फिर से इंसर्ट कर लेते हैं हम न्यू स्लाइड, यहाँ पे ब्लैंक ले लेते हैं और एक दो और ले लेते हैं ये। अब यहाँ पर क्या करते हैं, हम शेप इंसर्ट करते हैं, तो यहाँ पे कुछ शेप इंसर्ट कर देते हैं। अब मैं एक्शन का यूज़ करना बताऊंगा, तो ये इंसर्ट कर दिया, यहाँ पर कर देते हैं फिर से कुछ ये वाला, और इसी तरह से ये वाला, इस तरह से। अब जैसे हम यहाँ पे एक एक्शन बटन लगा देते हैं, यहाँ पे क्या करते हैं, एक्शन बटन लगा देते हैं, इंसर्ट में जाएंगे और शेप्स में जाते हैं, ये भी यहाँ से भी वही ओपन होता है। यहाँ पर जाते हैं ये इस पे, और ये वाला बटन यहाँ पे लगा देते हैं ये, और यहाँ पर नेक्स्ट स्लाइड और ओके, और यहाँ पर, यहाँ पर कर देते हैं बटन लगा दिया वहाँ पर। यहाँ पर भी जाते हैं और मैंने वहाँ पे नेक्स्ट स्लाइड सेलेक्ट कर दिया है, यहाँ पे नेक्स्ट कर देता हूँ। ये देखिए यहाँ पर भी बटन लगा देता हूँ और नेक्स्ट स्लाइड ओके। यहाँ पर जाते हैं बटन पे और इसका जो फॉर्मेट है इसको मैं डिलीट करता हूँ और फिर से इंसर्ट करता हूँ। जैसे बटन यहाँ पर कर देता हूँ ये, और इसका जो फॉर्मेट है मैं यहाँ पे कर देता हूँ प्रीवियस स्लाइड और ओके। अब जैसे देखिए यहाँ पर, यहाँ पर भी इंसर्ट कर देता हूँ एक और ये, नेक्स्ट स्लाइड। अब जैसे ही आपको स्लाइड शो करेंगे, जैसे ये एफ फाइव दबाएंगे कीबोर्ड से, ये देखिए अब जैसे आपको कुछ करना भी नहीं पड़ेगा, आपको क्लिक भी नहीं करना पड़ेगा, आपको सिर्फ इस पर क्लिक करना है। तो ये देखिए नेक्स्ट स्लाइड में आ गया, क्योंकि वहाँ पे हमने एक्शन बटन का ये यहाँ पे यूज़ किया है। इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो ये देखिए नेक्स्ट पे आ गया। आपको अब बैक जाना है तो यहाँ पे मैंने सेलेक्ट किया था प्रीवियस, तो ये देखिए प्रीवियस में आ गया। प्रीवियस में ये देखिए यहाँ पर, यहाँ पर और बटन भी लगा सकते हैं, जैसे और लगा देता हूँ मैं ये वाला इस तरह से, और यहाँ पे कर देता हूँ प्रीवियस स्लाइड, ये यहाँ पर भी लगा देता हूँ वही ये, और यहाँ पे कर देता हूँ प्रीवियस स्लाइड, यहाँ पे भी, यहाँ पे तो रहने देता हूँ और ओके कर देता हूँ ये इस तरह से। अब देखते हैं हम यहाँ पर एफ फाइव दबाएंगे, ये देखिए नेक्स्ट, ये स्लाइड से ओपन हो गया है। यहाँ पर क्लिक करेंगे तो नेक्स्ट पे आ गए। अब यहाँ पे नेक्स्ट करना है या आगे बैक जाना है, प्रीवियस स्लाइड में जाना है या नेक्स्ट स्लाइड पे, तो यहाँ पे क्लिक कर देंगे तो देखिए नेक्स्ट स्लाइड पे आ गए। अब यहाँ पे बैक कर देंगे तो ये देखिए बैक स्लाइड पे, वहाँ पे मैंने ऑप्शन गलत सेलेक्ट कर दिया है। बाकी इस तरह से आप जा सकते हैं, ये आगे आ गए। इस तरह से आप एक्शन बटन का यूज़ कर सकते हैं। अब हम देखते हैं नेक्स्ट ऑप्शन, कमेंट लगाना। इसको मैं डिलीट कर देता हूँ सभी को सेलेक्ट करके, ऑल सेलेक्ट, ऑल सेलेक्ट और डिलीट। एक न्यू फिर से स्लाइड ले लेता हूँ ब्लैंक, ये इस तरह से नॉर्मली। अब जैसे यहाँ पे आपको कमेंट लगाना है तो कमेंट भी लगा सकते हैं, जैसे हमने एम एस वर्ड में भी यूज़ किया है तो कमेंट का यूज़ किया है किसी कैरेक्टर पे या किसी वर्ड के बारे में कुछ डिस्क्रिप्शन देना है, जैसे स्लाइड के बारे में कुछ बताना है तो यहाँ पर ये फ्रंट पेज ऐसे कुछ नाम से डिस्क्रिप्शन या उसके बारे में कमेंट लगा सकते हैं। जैसे मैंने इसके बारे में दे दिया फ्रंट स्लाइड, और यहाँ पे करने के बाद ओके, ये इस तरह से यहाँ पर अप्लाई हो गया है। फिर यहाँ पे और लिखना है तो आप लिख सकते हैं। बाकी जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे तो ये देखिए जो कमेंट लिखा गया है इस तरह से आप कमेंट लगा सकते हैं। और यहाँ पे रिप्लाई भी उसके बारे में अगर कुछ देना चाहें तो दे सकते हैं, अगर कोई किसी ने लिखा है उसके बारे में कमेंट लगाए तो लिख सकते हैं और यहाँ पे रिप्लाई भी दे सकते हैं। इस तरह से आप कमेंट लगा सकते हैं। यहाँ को इसको सिलेक्ट करके मैं यहाँ पर इसको कट कर देता हूँ, तो ये डिलीट हो गया यहाँ से। आपको लगाना है तो फिर से क्लिक करके लगा सकते हैं। अब मैं बताता हूँ यहाँ पे टेक्स्ट, यहाँ पे आपको अगर कहीं पे टेक्स्ट बॉक्स इंसर्ट करना है तो ये देखिए यहाँ पर इंसर्ट हो जाएगा। इसको मैं क्लिक करता हूँ, यहाँ पर इसको मैं सेलेक्ट करके और डिलीट कर देता हूँ। यहाँ पे आपको अगर टेक्स्ट बॉक्स इंसर्ट करना है तो ये देखिए यहाँ पे टेक्स्ट बॉक्स इंसर्ट हो गया इस तरह से। अब यहाँ पर आपको अगर टाइप करना है तो ये देखिए सिलेक्ट हो गया है और यहाँ पे कुछ भी टाइप करना है जैसे मैं अपना नाम ही कर देता हूँ, ये इस तरह से आप कुछ भी टाइप करना चाहें तो इस तरह से आप टेक्स्ट बॉक्स इंसर्ट कर सकते हैं। इसको फॉर्मेट करने का भी यहाँ पे फिल करने का है, आउटलाइन देने का, इफेक्ट देने का है, उस पर कैरेक्टर पे आउटलाइन देना है, इफेक्ट लगाना है, तो इस तरह से आप यहाँ पे फॉर्मेट ऑप्शन के द्वारा फॉर्मेट कर सकते हैं। अब मैं बताता हूँ हेडर फुटर का, तो इसको कट कर देता हूँ मैं। इस तरह से आप टेक्स्ट बॉक्स लगा सकते हैं। अब जैसे ही क्लिक करेंगे हेडर पे, आपको हेडर, जैसे मैंने एम एस वर्ड पे भी देखा है, वहाँ पे भी हेडर फुटर लगाते हैं। जैसे हर पेज में एक ही चीज़ को रिपीट करना रहता है, जैसे किसी इंस्टीट्यूट का नाम है या किसी स्कूल का नाम है, किसी सेंटर का नाम है, या पेज नंबर या डेट एंड टाइम, कुछ भी आपको रिपीट करना रहता है हर पेज में, जैसे प्रिंट आउट निकलवाते हैं तो वहाँ पे आप हेडर पे डाल दीजिए तो वह हर पेज में रिपीट होता रहता है वही नहीं। तो यहाँ पे आपको जैसे मैं बता देता हूँ कि डेट टाइम, जैसे डेट टाइम मुझे देना रहता है तो यहाँ पे डिफ़ॉल्ट में ये सिलेक्ट है, इसी को दिया रहता हूँ और अप्लाई कर देता हूँ, अप्लाई ऑल। तो ये देखिए सभी पे अप्लाई हो जाएगा। ये देखिए सभी पे ये डेट लिख के आ रही है, ये देखिए ये डेट। आपको अगर डेट चेंज करनी है तो डेट चेंज भी कर सकते हैं यहाँ पर। ये देखिए यहाँ पर जा सकते हैं और यहाँ पर आपको जिस फॉर्मेट में देना है उस फॉर्मेट में दे सकते हैं। यहाँ पे वैसे तो यहाँ पर जो यहाँ पे आज की डेट दी गई है इसलिए यहाँ पर अप्लाई हो रहा है। बाकी यहाँ पर टाइप कर दीजिए अपना नाम, जो डेट देनी है आपको, जैसे यहाँ पर कुछ भी दे दीजिए आपको जो लगे। बाकी तो मैं यहाँ पे डिफ़ॉल्ट में यही रखता हूँ, बाकी मैं चेंज नहीं करता हूँ। आप जो देना चाहें दे दे सकते हैं। जैसे मंथ चेंज कर देता हूँ, नो कर देता हूँ और अप्लाई ऑल। तो ये देखिए सभी पे जो मंथ हमने वहाँ पे डाली थी वह सभी पे अप्लाई हो गई। ये देखिए इस तरह से आप डेट हेडर या फुटर पे लगा सकते हैं, फुटर पे भी लगा सकते हैं। तो इस पर क्लिक करेंगे, आपको फुटर पे जो देना है, जैसे पेज नंबर देना है तो पेज नंबर भी दे सकते हैं। फुटर में अगर कुछ जानकारी देनी है, जैसे स्कूल का नाम या किसी इंस्टीट्यूट का नाम, तो दे देते हैं। मैं दे देता हूँ जैसे तोमर इंस्टीट्यूट और यहाँ पे कर देता हूँ अप्लाई ऑल। तो ये देखिए यहाँ पे जूम करके दिखाता हूँ। ये देखिए यहाँ पर हेडर पे देखिए सब ए, मतलब हेडर पे नहीं फुटर पे सभी जगह ये देखिए लिख के आ रहा है तोमर इंस्टीट्यूट। यहाँ पे अगर आगे भी इंसर्ट करूँगा तो ये देखिए नेक्स्ट स्लाइड पे भी ये देखिए सभी पे अप्लाई होके आ रहा है। इसको जूम कम करता हूँ, देखिए डेट भी आ रही है और इसी तरह से ये आप यहाँ पे नंबरिंग भी दे सकते हैं। आपको नंबरिंग देना है तो नंबरिंग भी दे सकते हैं। ये स्लाइड नंबर, तो स्लाइड का नंबर भी दे सकते हैं। अप्लाई और कर देंगे तो ये देखिए स्लाइड का नंबर एक आ गया, दो आ गया, तीन आ गया। इस तरह से आप इस पर हेडर या फुटर लगा सकते हैं जो हर पेज में अप्लाई हो जाए। तो इस तरह से हेडर फुटर का यूज़ कर सकते हैं। अब यहाँ पर मैं इसको हटा देता हूँ, अनचेक्ड कर देता हूँ। ये देखिए यहाँ पे अप्लाई ऑल कर दूंगा तो ये हट जाएगा इस तरह से। अब यहाँ पे मैं वर्ड आर्ट बताता हूँ। वर्ड आर्ट का भी यूज़ किया था, जैसे आप नॉर्मल टेक्स्ट बॉक्स इंसर्ट करके आप टेक्स्ट टाइप करते हैं, तो यहाँ पे वर्ड आर्ट आपको टेक्स्ट बॉक्स भी देगा साथ में और आपको करेक्टर देगा कि किस करेक्टर में आपको टाइप करना है। जैसे यहाँ पे शैडो फॉर्म में भी दिया है, डार्क फॉर्म में भी दिया है, ब्लैक में, ये देखिए इस तरह से टेक्स्ट दिए गए हैं। तो इस तरह से आप सिलेक्ट करके आप जैसे टाइप करेंगे यहाँ पर, तो जैसे मैं यहाँ पर टाइप करता हूँ welcome, तो देखिए उसी फॉर्मेट में यहाँ पे टाइप हो रहा है इस तरह से। और उसी के साथ यहाँ पे फॉर्मेट भी टैब जुड़ गया है फिर से। तो यहाँ पे आप जिस फॉर्मेट में अगर चेंज करना चाहें तो चेंज कर सकते हैं, इसको सिलेक्ट करना पड़ेगा। ये देखिए इस तरह से, ये देखिए अप्लाई हो गया है। फिर से सिलेक्ट करेंगे फॉर्मेट टैब, यहाँ पे फिल करना है आपको किस फॉर्मेट में रखना है, स्टाइल रखनी है। तो यहाँ से बैकग्राउंड में जो स्टाइल रखनी है वो सिलेक्ट कर लीजिए, देखिए इस तरह से। और उसी तरह से अगर सेव भी देना है तो सेव भी दे सकते हैं। फिल आउटलाइन, आउटलाइन की कलर देनी है तो कलर भी दे सकते हैं। विड्थ मोटी रखनी है तो ये देखिए इस तरह से, और, और इसकी आउटलाइन को यहाँ पे कलर दे दीजिए। ये देखिए इस तरह से सेट हो गया। यहाँ से आप फॉर्मेट भी कर सकते हैं। इस तरह से आप वर्ड आर्ट का यूज़ कर सकते हैं किसी भी टेक्स्ट को आप अपने हिसाब से टेक्स्ट चूज़ करके टाइप करने के लिए। अब यहाँ पे डेट और टाइम, जैसे हेडर फुटर में मैंने यूज़ किया था, डेट टाइम यूज़ किया था, तो उसी तरह से यहाँ पे भी वही डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाता है। तो ये देखिए यहाँ पर आपको किस तरह का डेट चाहिए, इस तरह से अप्लाई करना है तो इसको सिलेक्ट कर लीजिए और ओके कर दीजिए। तो यहाँ पर हेडर फुटर में जैसे यूज़ किया था, बाकी यहाँ पे आप किसी टेक्स्ट पे अप्लाई करना चाहते हैं, डेट टाइम देना चाहते हैं तो यहाँ पे डेट और टाइम दे सकते हैं। बाकी यहाँ पे मैंने टेक्स्ट में सिलेक्ट किया था कर्सर, तो यहाँ पे इसी पे अप्लाई हो गया है। इसको मैं सिलेक्ट करके इसको और डिलीट कर देता हूँ। जैसे यहाँ पे टेक्स्ट बॉक्स इंसर्ट कर लेता हूँ, ये देखिए इसको थोड़ा सा बड़ा कर देता हूँ। यहाँ पे मैं अप्लाई करता हूँ डेट टाइम, यहाँ पे देखिए डेट टाइम, यहाँ पर क्लिक करेंगे तो जैसे हेडर फुटर में जैसे अप्लाई हुआ था ना, वैसे ही यहाँ पर अप्लाई। अगर आप टेक्स्ट बॉक्स पे सिलेक्ट करके रखेंगे तो टेक्स्ट बॉक्स पे ही टाइप होगा। अगर आप नॉर्मली इस पर क्लिक करके कहीं बाहर क्लिक करके और इस पर क्लिक करेंगे तो ये हेडर फुटर वाला डायलॉग बॉक्स ही ओपन हो जाएगा। और यहाँ पे हेडर फुटर मैंने बता दिया था कि डेट टाइम कैसे इंसर्ट करना है, तो आप उस तरह से इंसर्ट कर सकते हैं। इस तरह से आप डेट टाइम इंसर्ट कर सकते हैं। अब यहाँ पे स्लाइड का नंबर है, स्लाइड का नंबर भी मैंने बताया था, स्लाइड का नंबर हेडर या फुटर में देना है तो इस पर चेक कर दीजिए और अप्लाई कर दीजिए। तो ये देखिए सभी अप्लाई स्लाइड में उसका नंबर अप्लाई हो गया। दिखाई नहीं दे रहा है तो इसको मैं जूम कर देता हूँ। ये देखिए इस तरह से ये नंबर दिखाई दे रहा है।
इसको मैं हटा देता हूँ, फिर जाता हूँ और इसको अनचेक्ड कर देता हूँ और अप्लाई ऑल कर देता हूँ। ये हट गया इस तरह से। अब आपको जैसे कोई ऑब्जेक्ट इंसर्ट करना है, यूज करना है, तो आप ऑब्जेक्ट यूज़ करने के लिए इसको मैं ब्लैंक कर देता तो यहाँ पर इस पर क्लिक करेंगे तो एक डायलॉग बॉक्स ओपन होगा। ये देखिए इंसर्ट ऑब्जेक्ट का। तो यहाँ पे आप किस यूज़ करना चाहते हैं, देखिए यहाँ पे एक्सटेंशन दिया गया है, जैसे एडोब फोटोशॉप्स के द्वारा आप ऑब्जेक्ट इंसर्ट करना चाहते हैं या माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल के द्वारा, तो यहाँ पे सेलेक्ट कर दीजिए जैसे बिटमैप इमेज के द्वारा। तो ये पेंट ब्रश ओपन करेगा, इस पर क्लिक करेंगे तो देखिए ये पेंट ब्रश ओपन हो गया है। यहाँ पे अगर आप कोई भी चीज़ जैसे बनाते हैं, इसको मैं फुल साइज़ का कर लेता हूँ और यहाँ पे जैसे मैं शेप ले लेता हूँ, ये देखिए शेप इस तरह से इस पर कलर्ड कर देता हूँ। ये देखिए इस तरह से। अब ये शेप को जैसे ही यहाँ से क्लोज करेंगे तो देखिए यहाँ पर देखिए वही ऑब्जेक्ट जो हमने वहाँ पे पेंट ब्रश में बनाया था वो ऑब्जेक्ट यहाँ पर देखिए इंसर्ट हो गया। इस तरह से आप कहीं से भी जैसे एक्सेल पे आप काम कर रहे हैं, वहाँ पे कोई ऑब्जेक्ट तैयार किया है तो तैयार करने के बाद यहाँ पे इंसर्ट करना चाहे तो इंसर्ट कर सकते हैं। इस तरह से आप ऑब्जेक्ट इंसर्ट कर सकते हैं। फिर यहाँ पे इक्वेशन दिए गए हैं, जैसे आप मैथ्स के फार्मूला का यूज़ करते हैं, जैसे यहाँ पे दिए गए हैं बहुत सारे फार्मूला, तो जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पर ये इंसर्ट हो गया है। इसको सेलेक्ट करके इसका जो साइज़ है मैं बढ़ा देता हूँ, सिक्सटी कर देता हूँ। ये देखिए इस तरह से, ये देखिए इस तरह से इसका फॉर्मेट टैब भी खुल जाता है, ये डिज़ाइन टैब भी खुल जाता है। यहाँ से और फार्मूला भी दिए गए हैं फंक्शन वाले, स्क्रिप्ट, रेडिकल, इंटीग्रल, इस तरह से। इस तरह से आप यहाँ से फार्मूला, आप मैथ्स का फार्मूला यूज़ करना चाहते हैं यहाँ से यूज़ कर सकते हैं। फिर इंसर्ट कर, इसको सिलेक्ट करके डिलीट कर देता हूँ। तो ये अब यहाँ पर जैसे आपको कोई सिंबल इंसर्ट करना है, यहाँ पे कोई टेक्स्ट बॉक्स ले लेता हूँ। यहाँ पे देखिए तब ये ऑप्शन चेक्ड होता है, सिलेक्शन पिन कट कर देता हूँ मैं। सिंबल पे जाते हैं, जैसे आपको किसी भी प्रकार का सिंबल इंसर्ट करना है, जैसे यहाँ पे ये वाला सिंबल, यहाँ पे बहुत सारे सिंबल दिए गए हैं। बाकी मैंने इसका ज़्यादा यूज़ तो नहीं किया। बाकी आप जैसे सिंबल, जो सिंबल इंसर्ट करना चाहते हैं इसको सेलेक्ट कर लीजिए और इंसर्ट पर क्लिक कर दीजिए। तो ये देखिए, और इसको क्लोज़ कर दीजिए। देखिए ये सिंबल यहाँ पे, ये देखिए इंसर्ट हो जगह हो गया है। इस तरह से आप सिंबल का भी यूज़ कर सकते हैं, आपको जो पसंद आए उस बेस पे। जैसे यहाँ पर ये देखिए नंबरिंग का भी दिया है, यहाँ पे एट द रेट इसको इंसर्ट कर देता हूँ। ये देखिए यहाँ पे जहाँ पर भी आपका कर्सर रहेगा वहीं पर ये सिंबल इंसर्ट हो जाएगा। सेलेक्ट कर देता हूँ, डिलीट कर देता हूँ। यहाँ से आप सिंबल इंसर्ट कर सकते हैं। आप यहाँ पर जैसे आपको वीडियो इंसर्ट करनी है तो आप वीडियो को भी इंसर्ट कर सकते हैं। जैसे ऑनलाइन आप वीडियो डाउनलोड करते हैं तो आप ऑनलाइन से अगर लेना चाहे तो ऑनलाइन से ले सकते हैं, वीडियो को इंसर्ट करना चाहें तो। अगर आपके पास दिस पीसी में ही है, आपकी पीसी में ही है, तो यहाँ से सिलेक्ट कीजिए तो डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा। यहाँ पे देखिए मेरे पास एक ही वीडियो है, मैंने ज़्यादा वीडियो मैं अपने लैपटॉप पे रखता नहीं हूँ। तो यहाँ पे इसको सिलेक्ट कर लीजिए। ये देखिए कलर्ड स्मोक इफेक्ट करके नाम से है, इसको मैं इंसर्ट कर देता हूँ। तो यहाँ पर देखिए, ये देखिए इस तरह से वीडियो इंसर्ट होगी। जैसे मैं प्ले करके दिखाता हूँ, ये देखिए इस तरह की एक वीडियो है स्मोक इफेक्ट की। तो यहाँ पे देखिए इस तरह से ये वीडियो इंसर्ट हो गई है। इसको फॉर्मेट करना है तो यहाँ पे फॉर्मेट कर सकते हैं। इसका प्ले करना है आपको कोई बैकग्राउंड में इसका ये देखिए इस तरह से दिखलाना है तो ये देखिए ये इस तरह से थ्री डी के रूप में इसका स्टाइल चेंज कर दिया है मैंने यहाँ पे, ये इस तरह से भी तो देख सकते हैं आप ये इस तरह से। और यहाँ पे फॉर्मेट भी कर सकते हैं। प्लेबैक में है यहाँ पे कि आपको यहाँ पे साउंड दिया गया है, ऐड अगर आपको ऐड करना है, बुकमार्क ऐड करना है तो ऐड कर सकते हैं। आपको अगर वीडियो को कट करना है, थोड़ा बहुत कट करना है तो आप कट कर सकते हैं। आपको जो एनिमेशन यहाँ पे ड्यूरेशन दिया गया है, ड्यूरेशन को चेंज करना है तो ड्यूरेशन चेंज कर सकते हैं। यहाँ पर वॉल्यूम है, आपको कैसा रखना है वॉल्यूम रख सकते हैं। वॉल्यूम यहाँ पे तो वैसे वॉल्यूम है नहीं, आप रख सकते हैं। बाकी play full screen, full screen पे भी कर सकते हैं। तो ये जैसे आप स्लाइड शो करेंगे तो ये पूरे फुल स्क्रीन में प्ले होगा, तो यहाँ पे प्ले कर सकते हैं। हाइड करना है तो प्लेइंग को जो वीडियो है चल रही है उसको हाइड करना है तो हाइड भी कर सकते हैं। यहाँ पर सीक्वेंस में दिया गया, आपको क्लिक में, क्लिक में अगर वीडियो स्टार्ट हो तो यहाँ पे क्लिक इन सीक्वेंस ये डिफ़ॉल्ट में होता है। अगर आपको ऑटोमेटिकली प्ले करना है तो ऑटोमेटिकली सिलेक्ट कर दीजिए, तो यहाँ पे ये स्टार्ट हो जाएगा। इसी तरह से आपको इंसर्ट करना है, कैप्शन इंसर्ट करना है, इसके बारे में कुछ बताना है तो बता सकते हैं। इस तरह से आप इसका यूज़ कर सकते हैं और वीडियो को इंसर्ट कर सकते हैं। अब इसको मैं हटा देता हूँ और यहाँ से अगर आपको साउंड भी इंसर्ट करना है तो आपके पीसी में होगा, बाकी मेरे पीसी पे साउंड नहीं है तो मैं इंसर्ट नहीं कर पा रहा हूँ। अगर पीसी पे ही होगा तो आप वहाँ से इंसर्ट कर सकते हैं। अब यहाँ पे जो नेक्स्ट है ऑप्शन है स्क्रीन रिकॉर्डिंग का, तो आप जैसे ये स्क्रीन दी गई है, आपको इस स्क्रीन को रिकॉर्ड करना है, आपको साउंड रिकॉर्ड करना है और ये स्क्रीन है इसको रिकॉर्ड करना है, तो आप इसको सिलेक्ट कर देंगे तो यहाँ पे एक बॉक्स ओपन होगा। देखिए एक मिनट, ये आपको जितना भाग रिकॉर्ड करना है तो उसको देखिए मैं इतना भाग पूरा स्क्रीन ही रिकॉर्ड करना है तो यहाँ पर इतना इसको सेलेक्ट कर लीजिए और ओके कर दीजिए और यहाँ पर रिकॉर्ड पर क्लिक कर दीजिए।
तो देखिए यहाँ पे बोल रहा है कि प्रेस विंडो की और शिफ्ट और क्यू, तो यह क्लोज हो जाएगा। ये रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो गई है। नेक्स्ट जो अपने सेकंड स्लाइड ओपन की थी तो उस पर ये रिकॉर्डिंग शुरू हो गई है, बैक में जो ओपन रहता है। तो यहाँ पे देखिए इस तरह से ये रिकॉर्ड हो रहा है अभी। अब मैं कीबोर्ड से विंडो शिफ्ट और क्यू दबाता हूँ, ये देखिए यहाँ पे जो रिकॉर्ड हुआ है वह यहाँ पे सुनाई देगा।
और शिफ्ट और क्यू तो ये क्लोज हो जाएगा।
ये देखिए इस तरह से ये रिकॉर्ड हो गया है स्क्रीन।
नेक्स्ट जो अपने सेकंड स्लाइड ओपन की थी तो उस पर ये रिकॉर्डिंग शुरू हो गई है। बैक में जो ओपन रहता है तो यहाँ पे देखिए इस तरह से ये रिकॉर्ड हो रहा है।
इस तरह से अगर आपको प्रेजेंटेशन अगर रिकॉर्ड करना रहता है तो आप यहाँ से भी रिकॉर्ड कर सकते हैं आपके प्रेजेंटेशन को, और आप यहाँ पर अपलोड भी कर सकते हैं स्लाइड में। इस तरह से सेलेक्ट करके मैंने डिलीट कर दिया है। हालांकि आपको अब ये सारे ऑप्शन समझ में आ गए होंगे। इस तरह से आप इसका इन सभी ऑप्शन का यूज़ करके इंसर्ट ऑफ टैब को समझ सकते हैं।
तो देखा आपने, कैसा लगा आपको वीडियो। यदि ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो नीचे दी गई लाइक बटन पर क्लिक करके वीडियो को लाइक जरूर कर दें। इससे हमारा उत्साह बढ़ता है और आगे ऐसे ही वीडियो हम आपके लिए और बनाते जाएंगे। आपको नए किस टॉपिक पे वीडियो देखना चाहते हैं, नीचे कमेंट सेक्शन में जाइए और कमेंट करके अभी हमें बतलाइए कि किस प्रकार के वीडियोस और आप हमारे माध्यम से देखना चाहते हैं। इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ फेसबुक, व्हाट्सएप ग्रुप पे ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए। आपके सुझाव हमें कमेंट में लगातार हमेशा देते रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।